हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। यूपीपीएससी, यूपीआरओएआरओ, यूपीएसआई और यूपी के जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम हैं उन सभी के लिए यूपी स्पेशल ये जीके की बुक है, जो कि उत्तर प्रदेश के एक समग्र अध्ययन पर आधारित है। ये pariksha vani की किताब है जिसके अंतर्गत आपको उत्तर प्रदेश का सामान्य ज्ञान, इसके साथ यूपी बजट, यूपी समसामयिकी और यूपी जिला संक्षिप्त को कवर किया जाएगा। ये आपका latest edition है, इसके अंतर्गत ही आता है। इसमें अभी तक देखा जाए तो हमारे परिवहन तक के चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं, मतलब कि परिवहन तक यानी कि यहाँ जो उत्तर प्रदेश का परिवहन तंत्र है यहाँ तक आपके टॉपिक फिनिश हो गए हैं। आज जो हमारा टॉपिक है वो आपका आता है उत्तर प्रदेश की जनगणना परिदृश्य के बारे में। जनगणना परिदृश्य के संदर्भ में आता है जिसमें आपको पढ़ाएंगे कुल जनसंख्या, वृद्धि दर, जनसंख्या घनत्व, साक्षरता दर, लिंगानुपात, नगरीय ग्रामीण जनसंख्या, अनुसूचित जातियाँ, अनुसूचित जनजातियाँ, कार्य सहभागिता दर, स्लम जनगणना, धर्म आधारित जनगणना और उत्तर प्रदेश की नई जनगणना नीति 2021 से 30 में विगत वर्षों के हल प्रश्न पत्र इसके अंतर्गत दिए गए हैं। तो ये आपके मुख्य टॉपिक हैं, तो मुख्य टॉपिक के अंतर्गत इन सबको एक एक करके कवर करते हैं। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको इसकी पीडीएफ अवेलेबल होगी। चलिए तो शुरू करते हैं जनगणना के संदर्भ में कि जनगणना से रिलेटेड आपके क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। चलिए तो सबसे पहले आता है कि भारत में पहली जनगणना किसके काल में हुई थी, वो कब हुई थी, इसके संदर्भ में देखा जाए तो सर्वप्रथम अठारह सौ बहत्तर में पहली जनगणना की गई थी, लेकिन इसकी विधिवत जो शुरुआत थी वह अठारह सौ इक्यासी के रिपन के काल में हुई थी और तब से दस वर्ष तक यह नियमित जनगणना होती रही है। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में राज्य के कुल इकहत्तर जिलों और तीन सौ पंद्रह तहसीलों, छह सौ अड़तालीस वैधानिक नगरों व दो सौ सड़सठ जनगणना नगरों और एक लाख छः हजार सात सौ चौहत्तर गाँवों में पंद्रहवीं जनगणना यानी कि स्वतंत्र भारत की सत्रहवीं जनगणना संपन्न हुई, जिसके अनंतम जो आंकड़े हैं वह इकतीस मार्च दो हज़ार ग्यारह को जारी की गए, जिसमें दो वर्ष में एक माह बाद जो तीस अप्रैल दो हज़ार तेरह को जारी किए गए, जबकि राज्य स्तर पर जो आपके आंकड़े हैं वह उनतीस मई दो हज़ार तेरह को जारी किए गए। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अंतिम आंकड़े के अनुसार प्रदेश की कुल जनसंख्या, जनघनत्व, साक्षरता, लिंगानुपात, दस की वृद्धि दर आदि का वर्णन दिया गया, जिसके अंतर्गत आता है सबसे पहले कुल जनसंख्या के संदर्भ में कि दो हज़ार ग्यारह की अंतिम जनगणना रिपोर्ट के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या उन्नीस लाख अंठानवे उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस थी, जो कि पिछली जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अकॉर्डिंग देखा जाए तो तीन करोड़ छत्तीस लाख चौदह हजार चार सौ बीस से अधिक है। दो हज़ार ग्यारह की रिपोर्ट के अनुसार प्रदेश की कुल आबादी, जिसमें पुरुषों की आबादी जो है वह बावन दशमलव उनतीस परसेंट है, जबकि जो महिलाओं की आबादी जो है वह सैंतालीस दशमलव इकहत्तर परसेंट है। जिसमें देखा जाए तो यह है आपकी दस करोड़ चवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस आपकी पुरुषों की आबादी और आपकी नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस जो है वह महिलाओं की आबादी है, तो इसके अंतर्गत आता है।
अब आता है कि देश के सभी राज्यों के सापेक्ष सर्वाधिक आबादी उत्तर प्रदेश में रहती है, लेकिन क्षेत्रफल में यह राजस्थान, मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र के बाद चौथे स्थान पर आती है। 2001 में प्रदेश की आबादी के देश के कुल क्षेत्रफल का 16.16 परसेंट थी, जो कि 2011 में यह बढ़कर सोलह दशमलव इक्यावन परसेंट हो गई और प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का मात्र सात दशमलव तैंतीस परसेंट ही रह गया, इसके अंतर्गत आता है। वैश्विक स्तर पर बात की जाए तो जनसंख्या के मामले में भारत उत्तर प्रदेश राज्य चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका व इंडोनेशिया के बाद पांचवें स्थान पर आता है और 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार राज्य में सर्वाधिक आबादी वाले पांच जिलों को देखा जाए तो इसमें आता है प्रयागराज, मुरादाबाद, गाजियाबाद, आजमगढ़ और लखनऊ का स्थान आता है। तो इसमें सर्वाधिक आबादी वाले जिले कौन कौन से आते हैं? सबसे पहले आपका प्रयागराज आएगा, दूसरे नंबर पर मुरादाबाद, तीसरे नंबर पर गाजियाबाद और चौथे नंबर पर आजमगढ़ और पांचवें नंबर पर लखनऊ आता था। इस तरीके से देखा जाए तो ये पांच सर्वाधिक आबादी वाले जिले हैं। अब नेक्स्ट आता है, इसके अंतर्गत बात की जाए तो इसमें प्रदेश की कुल जनसंख्या, पुरुष जनसंख्या, महिला जनसंख्या दी गई है, जिसमें आपका उन्नीस सौ इक्यावन से यानी कि आज़ादी के बाद स्वतंत्रता के पश्चात किस तरीके से जनगणना की गई, तो इसके संदर्भ में ओवरऑल डेटा को दिखाया गया। तो उन्नीस सौ इक्यावन में देखा जाए तो इसमें जो जनसंख्या की आबादी थी वह छः करोड़ बत्तीस लाख उन्नीस हज़ार छः सौ बहत्तर थी। वो उन्नीस सौ इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यानवे और 2001 तक आते आते इस तरीके से बढ़ी। और इसमें जो आपका लेटेस्ट वाला रेशियो 2001 और 2011 के अकॉर्डिंग देखा जाए तो 2001 में सोलह लाख इकसठ हज़ार इकसठ लाख सोलह करोड़ इकसठ लाख संतानवे हज़ार नौ सौ इक्कीस थी, जिसमें पुरुषों की जो आबादी रही है वह आठ करोड़ पचहत्तर लाख पैंसठ हज़ार तीन सौ उनहत्तर, जो कि बावन दशमलव सात परसेंट, और जो महिलाओं की आबादी है वह सात करोड़ छियासी लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ बावन यानी कि सैंतालीस दशमलव तीन परसेंट रही थी। 2011 के अकॉर्डिंग देखा जाए तो इसमें उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस जो है वह यहाँ 2011 की टोटल आबादी है और उसमें जो पुरुषों की आबादी है वह दस करोड़ चवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस यानी कि बावन दशमलव उनतीस परसेंट होती है। फिर आती है महिलाओं की आबादी जो कि नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस है, जो कि सैंतालीस दशमलव इकहत्तर परसेंट आपकी जनसंख्या को कवर करती है। तो ये पुरुषों और महिलाओं की जो जिस तरीके से जनसंख्या है उसके संदर्भ में बताया गया है, जो कि आपका उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 के डेटा संदर्भ में एक ओवरव्यू दिया गया है। अब आता है कि 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार राज्य में न्यूनतम आबादी वाले पांच जिलों के बारे में बात की जाए तो इसमें आपका आता है महोबा, चित्रकूट, हमीरपुर, श्रावस्ती व ललितपुर आता है। और जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या के संदर्भ में देखा जाए तो 2011 की अंतिम रिपोर्ट जो के अनुसार प्रदेश की कुल आबादी में जीरो से छः वर्ष की आयु आबादी जो है वह तीन करोड़ सात लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ इकतीस है। और जीरो से छः आयु वर्ग के सर्वाधिक आबादी वाले पांच जिलों में आते हैं प्रयागराज, मुरादाबाद, सीतापुर, आजमगढ़ और बरेली आते हैं।
जीरो से छः वर्ष के सबसे कम आबादी वाले पाँच जिलों में आता है महोबा, हमीरपुर, चित्रकूट, बागपत, औरैया आता है। और 2011 की जनगणना के अनुसार जीरो से छः आयु वर्ग समूह की जनसंख्या का प्रतिशत पंद्रह दशमलव इकतालीस परसेंट है, जबकि 2001 में यह उन्नीस प्रतिशत था। इस प्रकार 2001 की तुलना में जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या का अनुपात तीन दशमलव उनसठ प्रतिशत कम हुआ है। इसके संदर्भ में आता है और 2011 की जनगणना के अनुसार प्रदेश में जीरो से छः आयु समूह की जनसंख्या का अनुपात राष्ट्रीय स्तर में तेरह दशमलव छः परसेंट से अधिक है। जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत अनुपात बहराइच में सबसे ज़्यादा और सबसे कम आपका कानपुर नगर में आता है। अब वृद्धि दर के बारे में बात की जाए तो 2001 से 2011 के दौरान प्रदेश में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर बीस दशमलव तेईस परसेंट रही है, जबकि राष्ट्रीय औसत वृद्धि दर जो है वह सत्रह दशमलव सात प्रतिशत रही है। 2001 से 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर में राष्ट्रीय औसत दशकीय वृद्धि दर में अधिक गिरावट हुई है और 2001 से 2011 के दौरान प्रदेश में पुरुष एवं महिला का जो दशकीय वृद्धि दर है वह उन्नीस दशमलव इकतीस और इक्कीस दशमलव तेईस परसेंट रही है। दशकीय वृद्धि दर जो कि दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर की दृष्टि से देश के राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में राज्य का पंद्रहवां स्थान रखता है और इसमें दशक भारत के दशकीय वृद्धि दर, उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर और उत्तर प्रदेश की वार्षिक वृद्धि दर के संदर्भ में आपका 1901 से 1911 तक, उन्नीस सौ एक से 1911, 1911 से 1921 और इसी तरीके से 2001 से 2011 तक का डेटा दिया गया है। तो इसमें एक एनालिसिस 1901 से 1911 के संदर्भ में बात की जाए तो भारत की दशकीय वृद्धि दर जो है वह पाँच दशमलव सात पाँच परसेंट है, जिसमें उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर में जो है माइनस वन पॉइंट थ्री से सिक्स रही है और उत्तर प्रदेश की जो वार्षिक वृद्धि दर है वह minus zero point one five percent रही है। अब इस तरीके से उन्नीस सौ इक्यानवे और 2001 के संदर्भ में बात की जाए तो यह इक्कीस दशमलव चौवन परसेंट मतलब कि दस की वृद्धि रही है और 2001 से 11 में सत्रह दशमलव सात रही है और उत्तर प्रदेश में पच्चीस दशमलव पचासी और जबकि आपकी 2001 से 2011 में आपकी बीस दशमलव तेईस रही है और उत्तर प्रदेश की वार्षिक वृद्धि दर के बारे में बात की जाए तो यह दो दशमलव तैंतीस आपकी उन्नीस सौ एक से 2001 तक है और 2001 से 2011 में एक सौ एक दशमलव पचासी रही है। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर के संदर्भ में आता है। अब आता है कि स्वतंत्रता के बाद उत्तर प्रदेश की दशकीय जनसंख्या में सर्वाधिक वृद्धि दर उन्नीस सौ एक से उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दौरान सबसे कम उन्नीस सौ इक्यावन इकसठ के दौरान हुई थी। स्वतंत्रता के बाद 2001 तक उत्तर प्रदेश की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर लगातार बढ़ती रही और 2001 से 2011 के दशक में दशकीय वृद्धि दर में ह्रास हुआ है। उन्नीस सौ इक्यासी से 2001 के दौरान उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर लगभग स्थिर रही और जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाले पाँच जिलों में देखा जाए तो गौतम बुद्ध नगर उनचास दशमलव एक परसेंट, गाजियाबाद इकतालीस दशमलव तीन परसेंट, श्रावस्ती तीस दशमलव पाँच परसेंट, बहराइच उनतीस दशमलव तीन परसेंट और बलरामपुर सत्ताईस दशमलव सात परसेंट आता है। जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम दशकीय वृद्धि दर में पाँच जिले आते हैं, जिसमें कानपुर नगर नौ दशमलव नौ परसेंट, हमीरपुर जो आता है वो आपका ग्यारह दशमलव एक परसेंट, बागपत ग्यारह दशमलव नौ परसेंट, फतेहपुर चौदह दशमलव एक परसेंट और देवरिया चौदह दशमलव दो परसेंट आता है। जनसंख्या घनत्व के संदर्भ में बात की जाए तो 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार राज्य का औसत जनघनत्व आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जो कि राष्ट्रीय औसत से यानी कि राष्ट्रीय औसत का तीन सौ बयासी है, उससे सात चार सौ सैंतालीस अधिक है। 2011 की जनगणना की रिपोर्ट के अनुसार जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से यह देश के राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में नौवें स्थान पर आता है और 2001 से 2011 के दौरान जनघनत्व में एक सौ उनतीस एक सौ उनतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग की वृद्धि किलोमीटर की वृद्धि दर्ज हुई है। उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 के डेटा को देखा जाए तो 1911 में जो उत्तर प्रदेश का जनघनत्व था वह 215 था और भारत का 111 था। उन्नीस सौ इकसठ में वो दो सौ इक्यावन हुआ और भारत का एक सौ चौंतीस हुआ। इसी तरीके से 2001 के संदर्भ में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का जनघनत्व छः सौ नब्बे था और भारत का 325 हुआ और 2011 में आठ सौ उनतीस रहा उत्तर प्रदेश का और तीन सौ बयासी भारत का जनघनत्व रहा। तो इसके संदर्भ में भारत के और उत्तर प्रदेश के जनघनत्व के बारे में आता है। अब आता है कि स्वतंत्रता के बाद राज्य के जनघनत्व में सर्वाधिक एक सौ इकहत्तर वृद्धि उन्नीस सौ इक्यासी से इक्यानवे के दौरान, जब से सबसे कम छत्तीस वृद्धि दर उन्नीस सौ इक्यावन से इकसठ के दौरान हुई थी। शीर्ष पाँच जनसंख्या घनत्व वाले जिलों में देखा जाए तो इसमें गाजियाबाद, वाराणसी, लखनऊ, भदोही, कानपुर नगर आते हैं और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले जिले के अंतर्गत आता है इसमें ललितपुर, सोनभद्र, हमीरपुर, महोबा और चित्रकूट आता है। साक्षरता दर के बारे में बात की जाए तो जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर सड़सठ दशमलव बहत्तर परसेंट, जिसमें पुरुष साक्षरता सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट और स्त्री साक्षरता संतावन दशमलव दो परसेंट रहती है। प्रदेश की कुल साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत जो कि तिहत्तर परसेंट से पाँच दशमलव तीन परसेंट की कम है और 2001 से 2011 के दौरान प्रदेश की साक्षरता में ग्यारह दशमलव छत्तीस परसेंट की वृद्धि हुई है। देश में औसत पुरुष साक्षरता की दृष्टि से उत्तर प्रदेश उनतीसवें स्थान पर है, जबकि महिला साक्षरता की दृष्टि से इकतीसवें स्थान पर आता है। उत्तर प्रदेश साक्षर जनसंख्या वृद्धि में संतावन दशमलव पच्चीस परसेंट में यह देश का तीसरा राज्य रहा है, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है कि प्रदेश में कुल साक्षरता दर, प्रदेश की कुल साक्षरता दर इसमें पुरुष में और स्त्रियों में और पुरुष स्त्रियों में क्या अंतर है और इसकी दस की जो साक्षरता है उसमें क्या डिफ्रेंसिएशन है उनके बारे में जानते हैं। तो उन्नीस सौ इक्यावन के संदर्भ में देखा जाए तो प्रदेश की कुल साक्षरता दर बारह दशमलव दो परसेंट थी। फिर प्रदेश की जो पुरुष साक्षरता दर रही है वह उन्नीस दशमलव सत्रह परसेंट, स्त्री साक्षरता चार दशमलव जीरो सात परसेंट और पुरुष स्त्री साक्षरता में जो अंतर रहा है वह पंद्रह दशमलव एक परसेंट का रहा है। इसी तरीके से उन्नीस सौ इकसठ आता है, उन्नीस सौ इकहत्तर आता है, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यानवे। तो अब 2001 के बारे में जान लेते हैं। तो 2001 में आपकी छप्पन दशमलव छत्तीस परसेंट प्रदेश की कुल साक्षरता दर थी और प्रदेश की जो पुरुष साक्षरता दर थी वह अड़सठ दशमलव आठ परसेंट और आपकी स्त्री साक्षरता बयालीस दशमलव दो परसेंट और पुरुष स्त्री साक्षरता में अंतर आपका छब्बीस दशमलव साठ परसेंट का दिखाई दिया और इसमें दस की साक्षरता में अंतर पंद्रह दशमलव छः परसेंट का दिखाई दिया।
2011 के अकॉर्डिंग देखा जाए तो सड़सठ दशमलव बहत्तर परसेंट जो है वह प्रदेश की कुल साक्षरता है। प्रदेश की पुरुष साक्षरता दर सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट, प्रदेश की स्त्री साक्षरता संतावन दशमलव दो परसेंट। पुरुष स्त्री साक्षरता में जो अंतर है वह बीस दशमलव दस परसेंट और दशकीय साक्षरता में जो अंतर है वह ग्यारह दशमलव छत्तीस परसेंट रहता है। तो इस तरीके से ये साक्षरता दर के अंतर्गत ये आपके विभिन्न डिफ्रेंशिएशन दिए गए। सारणी के अनुसार देखा जाए तो राज्य की औसत साक्षरता में सर्वाधिक वृद्धि आपकी उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दौरान हुई, जबकि सबसे कम जो हुई है वह आपकी उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के दौरान हुई थी। तो सर्वाधिक वृद्धि कब हुई? उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 में पंद्रह दशमलव छियासठ परसेंट की। सबसे कम जो हुई उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर में आपकी तीन दशमलव बारह परसेंट की हुई है। सारणी के अनुसार महिला एवं पुरुषों की साक्षरता के बीच सर्वाधिक तीस दशमलव पैंतालीस परसेंट का अंतर उन्नीस सौ इक्यानवे में और सबसे कम पंद्रह दशमलव एक परसेंट का अंतर उन्नीस सौ इक्यावन में रहा है। महिला एवं पुरुष साक्षरता के अनुसार उन्नीस सौ इक्यावन से इक्यानवे में लगातार बढ़ता रहा है और लेकिन 2001 से घट रहा है। और 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार राज्य में महिला एवं पुरुष साक्षरता के अंतर, जो अंतर रहा है वह बीस दशमलव एक परसेंट रहा है। इस तरह सर्वाधिक अंतर महाराजगंज में जो कि छब्बीस दशमलव नौ परसेंट, सबसे कम कानपुर नगर में जो कि आठ दशमलव पाँच परसेंट रहा है। 2001 से 2011 में महिला साक्षरता में 15 परसेंट की और पुरुष में आठ दशमलव अड़तालीस परसेंट की वृद्धि हुई है। सर्वाधिक औसत साक्षरता वाले पाँच जिलों में देखा जाए तो इसमें गौतम बुद्ध नगर अस्सी दशमलव बारह परसेंट, कानपुर नगर उन्यासी दशमलव पैंसठ परसेंट, औरैया अठहत्तर दशमलव पंचानवे परसेंट, इटावा अठहत्तर दशमलव इकतालीस परसेंट, गाजियाबाद अठहत्तर दशमलव जीरो सात परसेंट आता है। न्यूनतम औसत साक्षरता वाले पाँच जिलों के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें आपका श्रावस्ती छियालीस दशमलव चौहत्तर परसेंट, बहराइच उनचास दशमलव छत्तीस परसेंट, बलरामपुर उनचास दशमलव इक्यावन परसेंट, बदायूं इक्यावन दशमलव उनतीस परसेंट, रामपुर तिरपन दशमलव चौंतीस परसेंट होता है। तो इस तरीके से ये आपका न्यूनतम और सर्वाधिक जो साक्षरता दर है उसके संदर्भ में बताया गया है। अब आता है कि सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाले पाँच जिलों के बारे में देखे जाए तो इसमें आता है गौतम बुद्ध नगर जो कि अट्ठासी दशमलव जीरो छः परसेंट है, औरैया जो है वह छियासी दशमलव ग्यारह परसेंट, इटावा छियासी दशमलव जीरो छः परसेंट, गाजियाबाद पचासी दशमलव बयालीस परसेंट और झांसी पचासी दशमलव अड़तीस परसेंट आता है। न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाले पाँच जिलों में देखा जाए तो इसमें श्रावस्ती इक्यावन दशमलव सोलह परसेंट, बहराइच अंठावन दशमलव चौंतीस परसेंट, बलरामपुर उनसठ दशमलव तिहत्तर परसेंट, बदायूं साठ दशमलव अंठानवे परसेंट, रामपुर इकसठ दशमलव चालीस परसेंट आता है। सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाले पाँच जिलों के अंतर्गत देखा जाए जो कि घटते क्रम में है, उसमें कानपुर नगर जो है वह पचहत्तर दशमलव जीरो पाँच परसेंट, लखनऊ इकहत्तर दशमलव इक्यावन चौवन परसेंट, गौतम बुद्ध नगर सत्तर दशमलव बयासी परसेंट, औरैया सत्तर दशमलव इकसठ परसेंट और गाजियाबाद आपका उनहत्तर दशमलव उन्यासी परसेंट आता है। न्यूनतम महिला साक्षरता वाले पाँच जिलों के संदर्भ में बात की जाए तो श्रावस्ती जो है वह चौंतीस दशमलव अठहत्तर परसेंट, बलरामपुर अड़तीस दशमलव तैंतालीस परसेंट, बहराइच उनतालीस दशमलव अठारह परसेंट, बदायूं चालीस दशमलव जीरो नौ और रामपुर चवालीस दशमलव चवालीस परसेंट आता है।
2011 के अनुसार प्रदेश की ग्रामीण साक्षरता जो रही है वह पैंसठ दशमलव छियालीस परसेंट है और जबकि नगरीय साक्षरता दर आपकी पचहत्तर दशमलव चौदह परसेंट रही है। लिंगानुपात के संदर्भ में बात की जाए तो 2011 की जनगणना के अनुसार प्रदेश में 1000 पुरुषों पर संख्या में 912 लिंगानुपात है, जो कि राष्ट्रीय औसत से 31 कम है। और 2001 की तुलना में 2011 में प्रदेश का लिंगानुपात में जो सुधार हुआ है वह 14 की वृद्धि देखी गई है। वयस्क लिंगानुपात और शिशु लिंगानुपात दोनों की दृष्टि से देश के राज्यों के केंद्रशासित प्रदेशों में छब्बीसवें स्थान पर है और 2011 के अनुसार राज्य के 25 जिलों पर लिंगानुपात राज्य के औसत लिंगानुपात से अधिक होता है और 2011 के अनुसार राज्य के 15 जिलों का लिंगानुपात जो है वह भारत के लिंगानुपात से अधिक होता है। उत्तर प्रदेश लिंगानुपात जो कि उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 के संदर्भ में देखा जाए तो उन्नीस सौ इक्यावन में 908 था, उन्नीस सौ इकसठ में 907, 2001 में आठ सौ अंठानवे और 2011 में 912 था। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात रहा है। स्वतंत्रता के बाद राज्य के लिंगानुपात में सर्वाधिक वृद्धि उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दौरान हुई और जनगणना 2011 के अनुसार शीर्ष पाँच लिंगानुपात वाले जिले आते हैं, जैसे जौनपुर, आजमगढ़, देवरिया, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर आते हैं, जिसमें जौनपुर में आपका सर्वाधिक 1024, आजमगढ़ में 1019, देवरिया में 1017, प्रतापगढ़ में नौ सौ अंठानवे और सुल्तानपुर में नौ सौ तिरासी आता है। जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम पाँच लिंगानुपात वाले जिलों में देखा जाए तो गौतम बुद्ध नगर में आपका आठ सौ इक्यावन आता है, बागपत या हमीरपुर में आठ सौ इकसठ आता है, कानपुर नगर और बांदा मथुरा में आठ सौ तिरसठ और औरैया में आठ सौ चौंतीस और चौंसठ और जालौन में आठ सौ पैंसठ आता है। जीरो से छः आयु वर्ग के लिंगानुपात 2001 में 916 था, जबकि 2011 में 902 हो गया और 2001 से 2011 के दौरान वयस्क लिंगानुपात में जहां 14 अंक की वृद्धि हुई, वहीं जीरो से छः आयु वर्ग के लिंगानुपात में 14 अंक की कमी दर्ज की गई है। 2011 की जनगणना के अनुसार राष्ट्रीय शिशु लिंगानुपात जो कि आपका दो उन्नीस सौ उन्नीस था से राज्य का लिंगानुपात 902 हुआ है, यानी कि 17 कम हुआ। और राज्य में सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाले पांच जिलों के बारे में बात की जाए तो इसमें बलरामपुर 950, संत कबीर नगर 942, सिद्धार्थनगर बहराइच 935, अंबेडकर नगर या बाराबंकी 932, महाराजगंज या अयोध्या 931 रहा है। राज्य में सबसे कम लिंगानुपात वाले पांच जिलों में बात की जाए तो इसमें बागपत आठ सौ आठ सौ इकतालीस, गौतम बुद्ध नगर आठ सौ तैंतालीस, गाजियाबाद आठ सौ पचास, मेरठ आठ सौ बावन और बुलंदशहर आठ सौ चौवन आता है। तो इस तरीके से नगरीय एवं ग्रामीण जनसंख्या के संदर्भ में बात की जाए तो 2011 की जनगणना के अनुसार प्रदेश के उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस ग्रामीण जनसंख्या रही है, जबकि जनसंख्या में ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या का एक रेशियो देखा जाए तो जो ग्रामीण जनसंख्या है वह पंद्रह करोड़ तिरपन लाख सत्रह हजार दो सौ अठहत्तर रही है, जो कि सतहत्तर दशमलव तिहत्तर परसेंट क्षेत्र को कवर करती है। और आपकी शहरी जनसंख्या जो है यानी नगरीय जनसंख्या जो है वह चार करोड़ करोड़ चवालीस लाख पंचानवे हज़ार तिरसठ है, जो कि बाईस दशमलव सत्ताईस परसेंट क्षेत्र को कवर करती है। 2001 में प्रदेश की कुल सोलह करोड़ इकसठ लाख संतानवे हज़ार नौ सौ इक्कीस जनसंख्या में ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या में आपकी तेरह करोड़ सोलह लाख अंठावन हज़ार तीन सौ उनतालीस यानी कि उन्यासी दशमलव बाईस परसेंट व आपकी मतलब कि इस तरीके से आपकी ग्रामीण जो थी वह तेरह करोड़ तेरह करोड़ सोलह लाख अंठावन हज़ार तीन सौ उनतालीस आपकी उन्यासी दशमलव बाईस परसेंट ग्रामीण और नगरीय में आपके आती है तीन करोड़ पैंतालीस लाख उनतालीस हज़ार पाँच सौ बयासी यानी कि बीस दशमलव अठहत्तर परसेंट थी। तो एक तरीके से देखा जाए तो आपकी उस टाइम पे ग्रामीण जनसंख्या ज़्यादा थी और दो हज़ार ग्यारह में, दो हज़ार ग्यारह में आपकी ग्रामीण जनसंख्या ज़्यादा है और आपकी 2001 में ग्रामीण जनसंख्या ज़्यादा थी और आपकी शहरी जनसंख्या कम थी, लेकिन इसमें थोड़ा सा ही डिफरेंस हुआ है। तो ये ज़्यादा रेशियो नहीं है, इस तरीके से ये रेशियो है जिसमें ये 19 आपका 15 करोड़ के आसपास था, ये इसमें सोलह कर तेरह करोड़ के आसपास है जो आपका शहरी में है, ग्रामीण में आता है। नगरीय में आपका आता है ये चार करोड़ के आसपास था, ये तीन करोड़ के आसपास हो गया है। तो इस तरीके से इसमें डिफरेंसेस है। जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश में कुल 915 नगरों में एक से 10 लाख आबादी वाले वैधानिक नगरों की संख्या चौंसठ है। 10 लाख या उससे अधिक आबादी वाले वैधानिक नगरों की संख्या सात है। 2001 में प्रदेश के कुल 704 नगरों में से एक से 10 लाख जनसंख्या वाले इकतालीस नगर हैं, जबकि 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले छः नगर आते हैं। 10 लाख से अधिक आबादी वाले नगरीय संकुल आबादी के शहर में इस प्रकार दिए गए हैं, जिसमें कानपुर नगर, लखनऊ, गाजियाबाद, आगरा, वाराणसी, मेरठ और प्रयागराज हैं। केवल नगर निगम क्षेत्र में आबादी के आधार पर 10 लाख से अधिक आबादी वाले नगर, जिसको घटते क्रम में देखा जाए तो इसमें लखनऊ, कानपुर नगर, गाजियाबाद, आगरा, मेरठ, वाराणसी, प्रयागराज आता है। और जनगणना 2011 में 10 लाख से अधिक नगरीय आबादी वाले जिलों में बारह संख्या बारह है। जनगणना 2011 के अनुसार देश की जो कुल आबादी है, ग्रामीण आबादी, इसमें अठारह दशमलव तिरसठ परसेंट के साथ वह उत्तर प्रदेश में प्रथम स्थान पर है। और 2011 के अनुसार कुल नगरीय जनसंख्या की दृष्टि से देश में उत्तर प्रदेश जो है वह चार करोड़ चवालीस लाख पंचानवे हज़ार तिरसठ का और महाराष्ट्र जो है वह पाँच करोड़ आठ लाख अठारह हज़ार दो सौ उनसठ के बाद दूसरा स्थान रखता है। देश में कुल नगरीय जनसंख्या में उत्तर प्रदेश का योगदान ग्यारह दशमलव उन्यासी परसेंट आता है। राज्य की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या में प्रतिशत की दृष्टि से उत्तर प्रदेश देश में तीसवें स्थान पर है। जनसंख्या जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में नगरीय साक्षरता दर पचहत्तर दशमलव एक परसेंट और ग्रामीण साक्षरता दर पैंसठ दशमलव पाँच परसेंट रहती है। कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या आपकी प्रतिशत में दी गई है, जो कि उन्नीस सौ इकहत्तर में चौदह दशमलव जीरो दो परसेंट थी और इसमें नगरीय जनसंख्या में दस की वृद्धि दर भी दी गई है, तो इसमें उन्नीस सौ इक्यानवे के संदर्भ में देखते हैं तो आपकी उन्नीस दशमलव नवासी परसेंट और इसकी जो है अड़तीस दशमलव संतानवे परसेंट। दो हज़ार एक में बीस दशमलव अठहत्तर परसेंट और इसमें आपकी दस की वृद्धि दर में बत्तीस दशमलव पैंसठ परसेंट। दो हज़ार ग्यारह में बाईस दशमलव सत्ताईस परसेंट और जो कि आपकी अट्ठाईस दशमलव बयासी परसेंट आपकी दस की वृद्धि दर इसके अंतर्गत आती है। तो इस तरीके से ये इसमें ये कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या और नगरीय जनसंख्या में दस की वृद्धि दर को दिया गया। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक और सबसे कम ग्रामीण आबादी वाले जिलों में देखा जाए तो सर्वाधिक ग्रामीण आबादी वाला जिला जो है प्रयागराज है और सबसे कम गौतम बुद्ध नगर है। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक जो ग्रामीण आबादी प्रतिशत के आधार पर है वह श्रावस्ती में और सबसे कम गाजियाबाद में है। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक और सबसे कम नगरीय आबादी व प्रतिशत वाले जिलों में गाजियाबाद और श्रावस्ती आते हैं। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले पाँच जिलों में क्रमशः घटते क्रम में देखा जाए तो गाजियाबाद इकतीस हज़ार इकतीस लाख बासठ हज़ार पाँच सौ सैंतालीस और लखनऊ में तीस हज़ार, तीस लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ छियानवे, कानपुर नगर में तीस लाख पंद्रह हज़ार छः सौ पैंतालीस, आगरा में बीस लाख चौबीस हज़ार एक सौ पंचानवे, मेरठ में सत्रह लाख उनसठ हज़ार एक सौ बयासी आता है। तो जो कि सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले पाँच जिले हैं। न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाले पाँच जिलों में देखा जाए तो श्रावस्ती जो है वह अड़तीस हज़ार छः सौ उनचास, चित्रकूट छियानवे हज़ार तीन सौ बत्तीस, कौशाम्बी एक लाख चौबीस हज़ार चार सौ छप्पन है और संत रविदास जो संत कबीर नगर है वह एक लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ इकतीस है। महाराजगंज जो है वह एक लाख चौंतीस हज़ार सात सौ तीस है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले पाँच जिलों में देखा जाए तो इसमें गाजियाबाद सड़सठ दशमलव पचपन परसेंट, लखनऊ छियासठ दशमलव इक्कीस परसेंट, कानपुर नगर पैंसठ दशमलव पच्चीस तिरासी परसेंट, गौतम बुद्ध नगर उनसठ दशमलव बारह परसेंट और मेरठ आपका इक्यावन दशमलव जीरो आठ परसेंट आता है। न्यूनतम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले पाँच जिलों को देखा जाए तो इसमें श्रावस्ती तीन दशमलव छियालीस परसेंट, कुशीनगर चार दशमलव बहत्तर परसेंट, महाराजगंज आपका पाँच दशमलव जीरो दो परसेंट, सुल्तानपुर जो है पाँच दशमलव छब्बीस परसेंट और प्रतापगढ़ पाँच दशमलव छियालीस परसेंट आता है। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले पाँच जिलों में देखा जाए तो प्रयागराज, आजमगढ़, जौनपुर, सीतापुर, गोरखपुर है और न्यूनतम जनसंख्या वाले पाँच जिलों में गौतम बुद्ध नगर, महोबा, हमीरपुर, चित्रकूट और बागपत आता है। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले पाँच जिलों में आपका घटते क्रम में आता है श्रावस्ती, कुशीनगर, महाराजगंज, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़। न्यूनतम ग्रामीण आबादी वाले पाँच जिलों में आता है आपका गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर नगर, गौतम बुद्ध नगर, मेरठ आते हैं। अनुसूचित जातियाँ 2011 के अकॉर्डिंग देखी जाए तो 2011 की अंतिम रिपोर्ट के अनुसार राज्य में अनुसूचित जातियों का जो जनसंख्या है वह चार करोड़ तेरह लाख संतावन हज़ार छः सौ आठ है, जो कि प्रदेश की कुल जनसंख्या का बीस दशमलव उनहत्तर परसेंट कवर करता है, जबकि संपूर्ण देश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जातियों की संख्या सोलह दशमलव छः परसेंट आती है।
देश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला राज्य आपका उत्तर प्रदेश है, जबकि सर्वाधिक प्रतिशत इकतीस दशमलव नौ परसेंट वाला राज्य पंजाब है। इस दृष्टि से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में बीस दशमलव उनहत्तर के साथ चौथे स्थान पर आता है और प्रदेश में सर्वाधिक एससी जनसंख्या वाले पाँच जिलों में आते हैं, जिसमें सीतापुर, प्रयागराज, हरदोई, आजमगढ़ व खीरी आते हैं। और प्रदेश में सबसे कम एससी जनसंख्या वाले पाँच जिलों में आते हैं बागपत, श्रावस्ती, गौतम बुद्ध नगर, महोबा, ललितपुर आते हैं। प्रदेश में एससी जनसंख्या में सर्वाधिक प्रतिशत वाले जिलों में पाँच जिले आते हैं कौशाम्बी, सीतापुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली। और एससी जनसंख्या में सबसे कम प्रतिशत वाले पाँच जिले में आते हैं बागपत, बरेली, बलरामपुर, गौतम बुद्ध नगर और रामपुर आते हैं। और फिर आता है जनगणना 2011 के अनुसार राज्य के अनुसूचित जातियों के लिंगानुपात 907 है, जबकि 2001 में 900 था और आजमगढ़ में अनुसूचित जातियों में सर्वाधिक लिंगानुपात आपका 1021 पाया गया है। अब आता है अनुसूचित जनजातियां, जो कि 2011 के अकॉर्डिंग देखा जाए तो 2011 की अंतिम जनगणना रिपोर्ट के अनुसार राज्य में अनुसूचित जनजातियों की संख्या ग्यारह लाख चौंतीस हज़ार दो सौ तिहत्तर है, जबकि राज्य की में कुल जनसंख्या का जीरो दशमलव छः परसेंट यह कवर करती है। बाईस भारत की कुल जनसंख्या में एसटी जनसंख्या का प्रतिशत आठ दशमलव छः परसेंट है और भारत की कुल एसटी जनसंख्या का जो प्रतिशत है वह एक दशमलव एक परसेंट भाग उत्तर प्रदेश में। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जो जिले आते हैं उसमें पाँच जिले के अंतर्गत देखा जाए तो उसमें आती हैं आपके सोनभद्र, बलिया, देवरिया, कुशीनगर, ललितपुर। न्यूनतम में आते हैं जनसंख्या वाले राज्यों में पाँच जिले बागपत, कन्नौज, बटा बदायूं, एटा, औरैया, कासगंज। और सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाली जनसंख्या की प्रतिशत वाले राज्य में आते हैं सोनभद्र, ललितपुर, देवरिया, बलिया, कुशीनगर आता है। फिर न्यूनतम अनुसूचित जनजाति वाले जनसंख्या प्रतिशत वाले राज्यों में देखा जाए तो बागपत, कन्नौज, बदायूं, बुलंदशहर, मुजफ्फरनगर आते हैं। 2011 के अनुसार प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों का लिंगानुपात नौ सौ इक्यावन है और जबकि 2001 में यह नौ सौ चौंतीस था, इसके संदर्भ में आता है। कार्य सहभागिता दर के बारे में बात की जाए तो 2011 के अनुसार राज्य में औसत कार्य सहभागिता दर बत्तीस दशमलव नौ परसेंट है और जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में कार्य सहभागिता दर तैंतीस दशमलव चार परसेंट और शहरी क्षेत्रों में इकतीस दशमलव दो परसेंट होती है। 2001 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल आबादी में से बत्तीस दशमलव नौ परसेंट लोग कामगार अर्थात कार्यशील हैं और शेष सड़सठ दशमलव एक परसेंट आश्रित के अंतर्गत आते हैं। कुल कार्यशील आबादी में पचहत्तर दशमलव सात परसेंट पुरुष और चौबीस दशमलव तीन परसेंट महिलाएं और कुल कार्यशील आबादी में अठहत्तर दशमलव नौ परसेंट ग्रामीण, इक्कीस दशमलव एक परसेंट शहरी आते हैं। कुल कार्यशील आबादी में सड़सठ दशमलव आठ परसेंट जो हैं वह मुख्य कामगार हैं और शेष बत्तीस दशमलव दो परसेंट सीमांत कामगार हैं जिन्हें स्थायी रोजगार उपलब्ध नहीं है। कुल कार्यशील आबादी में उनतीस प्रतिशत कृषक, तीस दशमलव तीन परसेंट कृषि कृषक और कृषि क्षेत्र में राज्य के कुल कामगारों में उनसठ दशमलव तीन परसेंट कामगार नियोजित हैं। कुल कामगार में से पाँच दशमलव नौ परसेंट कामगार घरेलू उद्योग में नियोजित हैं और कुल कामगारों में चौंतीस दशमलव आठ परसेंट जो है वह अन्य क्षेत्रों में नियोजित होते हैं।
स्लम जनगणना 2011 के संदर्भ में बात की जाए तो जनगणना 2011 के अनुसार देश की कुल स्लम जनसंख्या उत्तर प्रदेश में 9.5 प्रतिशत स्लम आबादी के साथ चौथे स्थान पर है। शीर्ष तीन स्लम आबादी वाले प्रतिशत राज्यों में महाराष्ट्र अठारह दशमलव एक परसेंट, आंध्र प्रदेश पंद्रह दशमलव छः और पश्चिम बंगाल नौ दशमलव आठ परसेंट आती है, तो इसके अंतर्गत आता है। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में कुल स्लम आबादी जो है वह बासठ लाख उनतालीस हज़ार नौ सौ पैंसठ है और अनुसूचित अधिसूचित स्लम में पाँच लाख बासठ हज़ार पाँच सौ अड़तालीस और स्वीकृत स्लम में छियालीस लाख अठहत्तर हज़ार तीन सौ छब्बीस और चिन्हित स्लम में नौ लाख निन्यानवे हज़ार इक्यानवे आती है। 2011 के अनुसार राज्य में कुल स्लम आबादी जो है वह बासठ लाख उनतालीस हज़ार नौ सौ पैंसठ है, जिसमें से बत्तीस लाख अंठानवे हज़ार तीन सौ उनतालीस पुरुष में और उनतीस लाख इकतालीस हज़ार छः सौ छब्बीस महिलाएं हैं। 2011 के अनुसार देश में कुल स्लम आबादी, राज्य में कुल स्लम आबादी की भागीदारी 9.5 परसेंट जबकि 2001 में यह 11 परसेंट रही है। राज्य में सर्वाधिक स्लम आबादी वाले पाँच जिले में आता है आपका मेरठ, आगरा, कानपुर नगर, लखनऊ और गाजियाबाद इसके अंतर्गत आता है। तो ये आता है। राज्य में स्लम आबादी में साक्षरता दर जो है वह उनहत्तर परसेंट आती है और 2011 के अनुसार इसमें 648 वैधानिक नगरों में से दो सौ तिरानवे प्रतिवेदित स्लम नगर आते हैं। धर्म आधारित जनगणना की बात की जाए तो 2011 की धार्मिक जनगणना राज्य की कुल जनसंख्या में उन्यासी दशमलव सात परसेंट जनसंख्या हिंदू धर्म को मानने वाले लोगों की है, जो कि सर्वाधिक है, जबकि सबसे कम जनसंख्या बौद्ध धर्म को मानने वाले की है, जो कि मात्र जीरो दशमलव एक परसेंट है। और प्रदेश में धर्म के आधार पर जनगणना को एक सारणी के रूप में दिया गया है। ये धर्म के आधार पर दिए गए हैं, जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन और बौद्ध धर्म के जननांकी आंकड़ों को दिया गया, जिसमें महिलाओं का प्रतिशत हिंदुओं में सैंतालीस दशमलव पचपन है और जो कि एक तरीके से प्रदेश की कुल जनसंख्या उन्यासी दशमलव तिहत्तर परसेंट, लिंगानुपात आपका नौ सौ सात है। मुस्लिम की जो है वह अड़तालीस दशमलव अड़तीस परसेंट है, जो कि उन्नीस दशमलव छब्बीस परसेंट प्रदेश की कुल जनसंख्या का है, नौ सौ सैंतीस यहाँ का लिंगानुपात है। फिर आता है सिख, फिर ईसाई, फिर जैन एवं बौद्ध। तो बौद्धों की जो है वह जीरो पॉइंट वन जीरो प्रदेश की कुल जनसंख्या का ये प्रतिशत है और यह नौ सौ बीस लिंगानुपात है। जैन का जीरो दशमलव ग्यारह है, जो कि नौ सौ इक्कीस लिंगानुपात है। ईसाई का जीरो दशमलव अठारह जो कि नौ सौ पचास है और सिख का जीरो दशमलव बत्तीस है, जो कि आठ सौ पचासी लिंगानुपात आता है। तो इसमें सर्वाधिक जो है वह आपका इसमें मुस्लिम का महिलाओं में प्रतिशत है, फिर वो उस मुस्लिम में का नहीं है, इसमें सर्वाधिक आपका आता है अड़तालीस दशमलव इकहत्तर परसेंट ईसाई का, फिर उसके बाद आता है मुस्लिम का, उसके बाद आता है आपका सैंतालीस दशमलव छियानवे जो जैन का, फिर सैंतालीस दशमलव इक्यानवे बौद्ध का, फिर सैंतालीस दशमलव पचपन जो आता है आपका हिंदू का, और छियालीस दशमलव चौरानवे सिख का और अड़तालीस दशमलव अड़तीस जो है वह आपका मुस्लिम का आता है। तो ये महिलाओं का प्रतिशत इसमें दिया गया है और इसमें प्रदेश की कुल जनसंख्या का प्रतिशत और लिंगानुपात को दिया गया। अब 2011 के अनुसार जो जनपदवार इसमें जननांकीय आंकड़े दिए गए हैं कि किस जनपद में कितनी जनगणना है, कितना लिंगानुपात है, कितनी जनसंख्या वृद्धि दर है, जिसमें पुरुष साक्षरता दर, महिला साक्षरता दर, जनघनत्व जीरो से छः वर्ष के आयु वर्ग के संदर्भ में है। तो उत्तर प्रदेश के संदर्भ में बात करें तो इसकी कुल आबादी कितनी है? उन्नीस करोड़ अंठानवे हज़ार बारह, उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस। पुरुष में आता है दस करोड़ चवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस। महिला में आता है नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस। दस की वृद्धि दर आपकी बीस दशमलव तेईस परसेंट है। लिंगानुपात नौ सौ बारह है और जनघनत्व आठ सौ उनतीस है। जीरो से छः वर्ष के बच्चों के लिंगानुपात नौ सौ दो है। साक्षरता परसेंटेज में सड़सठ दशमलव बहत्तर परसेंट है। पुरुष साक्षरता सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट, महिला साक्षरता संतावन दशमलव दो परसेंट है। तो इस तरीके से ये उत्तर प्रदेश के संदर्भ में, उत्तर प्रदेश की ये जितने भी आपके मंडल हैं, जनपद है, उनके संदर्भ में इसके डेटा को दिया गया। इसमें आपको उस तरीके से याद कर लेना है जो अभी पहले आपको दिए गए हैं कि प्रथम पाँच, जो अंतिम पाँच, तो इसको आपको बता दिया गया। आप अगर प्रत्येक जनपद का ऐसे इस तरीके से याद करेंगे तो वो बड़ा टिपिकल हो जाएगा। तो आप इसको एक बार देख लेंगे इस तरीके से, आपको पीडीएफ भी दे दी जाएगी तो आप इसको बस देख लेंगे। इतना ज़रूरी नहीं है कि आप प्रत्येक जनपद का ये रेशियो याद करें, जो इम्पोर्टेंट है उन्हीं को याद करना है, कौन सर्वाधिक है कौन न्यूनतम है। तो ये आपके स्टार्टिंग में जब अभी पढ़ाया गया है तो उसमें आपको स्टार्टिंग में टॉप फाइव आपके दिए गए हैं, मतलब कि जो मैक्सिमम फाइव दिए गए हैं और मिनिमम फाइव दिए गए हैं, तो उनको आपको याद कर लेना है, क्योंकि इतना ही प्रत्येक मंडल का जो आपके सेवेंटी वन इसमें दिए गए हों, चार जो नव सृजित चार जिले हैं उनके मूल जिलों में अभी सम्मिलित नहीं किया गया है, तो उसके संदर्भ में ये आपका डेटा नहीं आया, क्योंकि जब ये जनगणना हुई थी तब इसमें मात्र इकहत्तर जिले शामिल थे, लेकिन जनगणना के बाद से अभी देखा जाए तो आपके पचहत्तर जिले हैं तो उनको अभी शामिल नहीं किया गया है, तो इसमें मात्र आपके इकहत्तर जिलों को ही अधिसूचित इसमें किया गया। तो इसके संदर्भ में दिया गया है। तो आपको जो आपके टॉप फाइव दिए गए हैं, जो मैक्सिमम वाले और आपके जो मिनिमम वाले हैं, तो मैक्सिमम मिनिमम वाले याद कर लेना है, क्योंकि प्रत्येक में जो आपका डिस्ट्रिक्ट है या जनपद है इनका याद करेंगे तो वो नहीं हो पाएगा। ये आपकी पीडीएफ है तो आप एक बार ऐसे देख लेना कि किस तरीके से। अब ग्रामीण जन नगरीय जनसंख्या के संदर्भ में भी ये डेटा दिया गया है कि ग्रामीण जनसंख्या जैसे उत्तर प्रदेश में कितनी है, ग्रामीण देखी जाए तो पंद्रह करोड़ तिरपन लाख सत्रह हज़ार दो सौ अठहत्तर है। नगरीय में आता है चार करोड़ चवालीस लाख पंचानवे हज़ार तिरसठ है। कुल जनसंख्या देखी जाए तो उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस और नगरीय जनसंख्या प्रतिशत में बाईस दशमलव सत्ताईस परसेंट आती है। तो इस तरीके से ये ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या का एक प्रतिशत मतलब एक तरीके से दिया गया है इसके संदर्भ में, तो ये आता है। अब इसमें भी आपके पूरे जो इतने भी जनपद हैं उन सबको दिया गया है, तो इसमें भी आपको उस तरीके से याद करना है कि टॉप फाइव और मिनिमम टॉप फाइव, मतलब ये नीचे से ऊपर से कौन कौन पाँच है, तो इनको आपको याद करना है।
तो इस तरीके से ये डेटा दिया गया है। अब आती है उत्तर प्रदेश की जनसंख्या नीति 2021-30 के बारे में। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या नीति 2021 से 30 के संदर्भ में बात की जाए तो यह विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई 2021 के अवसर पर उत्तर प्रदेश द्वारा नई जनसंख्या नीति 2021 से 30 की घोषणा की गई। इस नीति में जनसंख्या नियंत्रण से संबंधित अनेक प्रावधान को एवं प्रोत्साहनों का उल्लेख किया गया है। नई जनसंख्या नीति के प्रमुख बिंदु के संदर्भ में देखा जाए तो सकल प्रजनन दर दो दशमलव सात प्रतिशत रही है, जो कि वर्ष 2026 एवं 30 में इक्कीस दशमलव एक, दो दशमलव एक और एक दशमलव नौ रही है। मतलब कि 2026 में आपकी दो दशमलव एक प्रतिशत और आपकी 2030 में एक दशमलव नौ प्रतिशत तक लाना है। बट प्रेजेंट में कितनी है सकल प्रजनन दर? दो दशमलव सात परसेंट है। तो ये चार चार साल के अंतराल पे इसमें जो आपकी सकल प्रजनन दर है उसको कम करने के एक प्रतिशत का रेशियो दिया गया। शिशु मृत्यु दर जो है वह 2026 तक प्रति हज़ार शिशुओं को बत्तीस और 2030 तक 22 पर लाना। नवजात मृत्यु दर पर आपकी बत्तीस से घटाकर आपकी 2026 में 12 और 2030 में 12 लाना है, बाईस और बारह लाना है। पाँच वर्ष से कम उम्र की मृत्यु दर में वर्तमान में सैंतालीस से घटाकर वर्ष 2026 में पैंतीस और वर्ष 2030 में 25 पर लाना। प्रदेश में औसत जीवन प्रत्याशा को वर्ष 2026 तक चौंसठ दशमलव तीन से बढ़ाकर छियासठ और 2030 तक उनहत्तर परसेंट लाना है। फिर पाँच वर्ष तक के बच्चों में कुपोषण की दर 2026 तक चौदह सोलह दशमलव चार प्रतिशत पर तथा वर्ष 2030 में ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत तक लाना। वर्तमान में पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों का वजन अड़तीस दशमलव पाँच प्रतिशत से कम है और वर्ष 2026 एवं 2030 में यह चौबीस दशमलव पाँच एवं चौदह दशमलव पाँच प्रतिशत तक लाना। वर्तमान में प्रदेश की मातृ मृत्यु दर एक सौ संतानवे है, जिसे वर्ष 2026 तक 150 और 2030 तक अंठानवे तक लाना। वर्तमान में सभी प्राइमरी हेल्थ केयर पर काउंसलिंग की दर चौदह प्रतिशत है, जबकि इसे 2026 तक सोलह और 2030 तक बीस प्रतिशत लाना। इस नीति में गर्भ निरोधक अपनाने की दर जो कि वर्तमान में इकतीस दशमलव सात प्रतिशत है, जो बढ़ाकर 2026 तक पैंतालीस परसेंट तथा 2030 तक बावन परसेंट तक लाना। इस नीति के तहत प्रदेश सरकार के विभिन्न कर्मचारियों को पदोन्नति, वेतन वृद्धि, आवास योजनाओं में रियायत प्रदान करेगी और इस जनसंख्या नियंत्रण नीति के मानदंडों का पालन करेगी जिनके दो या दो से कम, दो या उससे कम बच्चे हैं। तो ये आपकी जो उत्तर प्रदेश जनसंख्या नीति 2021 से 30 तक का एक डेटा दिया गया है। तो इसके संदर्भ में इसके प्रमुख बिंदु है कि आपकी 2000 प्रेजेंट में कितनी है और इसे 2026 और 2030 में कितना कम करना है, इसका एक रेशियो दिया गया है। अब यहाँ पर ये जो है वो आपका टॉपिक फिनिश होता है। अब आते हैं प्रश्न। तो प्रश्न के संदर्भ में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आपके अधिकतम क्षेत्रफल वाले जनपद के बारे में बताना है। तो अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है आपका? तो ये आपका आता है लखीमपुर खीरी। तो इसमें ऑप्शन बी आएगा आपका, लखीमपुर खीरी। 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर कितनी है? तो ये आपकी आती है सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट। दो हज़ार एक के अनुसार निम्न में से कौन सा सर्वाधिक साक्षर है? तो आपके जैन आते हैं। नेक्स्ट आता है 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात कितना है? 902 है। 2011 के अनुसार राज्य में महिला आबादी कुल आबादी का कितना प्रतिशत है? अड़तालीस परसेंट है। नेक्स्ट आता है कि उत्तर प्रदेश में लिंग अनुपात का विभेद सर्वाधिक रूप से घटा है, तो किसमें घटा हुआ है? उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 में। नेक्स्ट आता है कि प्रदेश में स्वतंत्रता के बाद जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर निम्नतम किस दशक में की गई थी? तो ये आपके उन्नीस सौ इक्यावन से इकसठ के बीच में हुई थी, तो ऑप्शन ए होगा। प्रदेश में जनसंख्या में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर देखी गई है, तो ये किस में देखी गई है? आपकी उन्नीस सौ इक्यानवे से दो दो हज़ार एक में देखी गई। 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में एसटी की सर्वाधिक सांद्रता कितनी है? तो ये देखी जाए तो आपकी सोनभद्र में है, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है 2011 के अनुसार केवल निगम क्षेत्र में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों का सही क्रम क्या है? तो ये आपका आता है लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद, आगरा, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है कि 2011 के अनुसार निम्न में सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला है, तो ये आपका गाजियाबाद आता है। नेक्स्ट आता है कि 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला पुरुष अनुपात कितना रहा है? तो महिला पुरुष का जो अनुपात रहा है वह 912 1000 पुरुषों पर रहा है। नेक्स्ट आता है कि 2011 के अनुसार सर्वाधिक नगरीय आबादी वाला जनपद कौन सा है? तो ये नगरीय आबादी वाला जनपद आपका गाजियाबाद है, तो ऑप्शन बी होगा। 2011 के अनुसार जनसंख्या में किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा नाम स्थान है? तो ये आपका सिख आते हैं, तो ऑप्शन डी होगा। 2011 के अनुसार उच्चतम साक्षरता है, किसकी साक्षरता उच्चतम है? तो ये आपकी कानपुर नगर की है, तो ऑप्शन सी होगा। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? वह गौतम बुद्ध नगर है। नेक्स्ट आता है कि 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाले निम्न चार जिलों में सही अवरोही क्रम किसका है? तो इसमें आता है गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, औरैया, इटावा, तो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट आता है कि जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाले पाँच चार जिले का अवरोही क्रम क्या है? तो इसके अवरोही क्रम को देखा जाए तो इसमें गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, औरैया, इटावा आते हैं। नेक्स्ट आता है कि जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से कौन से कथन सही है? तो इसमें पहला आता है कि न्यूनतम जनसंख्या साक्षरता दर का जिला श्रावस्ती है। दूसरा आता है कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला जो है देवरिया है। तीसरा आता है कि न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला ललितपुर है। चौथा आता है कि न्यून नगर निगम क्षेत्र की जनसंख्या के आधार पर राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कानपुर है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है, तो इसमें आपका पहला और तीसरा जो है वह सही है, तो ऑप्शन बी होगा।
नेक्स्ट आता है कि 2011 के अनुसार राज्य में 1000 बालकों पर बालिकाओं का शिशुओं की संख्या कितनी है? तो ये आपकी आती है 902, तो ऑप्शन बी होगा। 2001 से 2011 की अवधि में प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि दर रही है तो कितनी रही है? बीस दशमलव बाईस परसेंट है, तो ये आपका ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन कि 2011 के अनुसार जनसंख्या के घटते क्रम में जिलों को व्यवस्थित करना है, तो इसमें प्रयागराज, गाजियाबाद, मुरादाबाद, लखनऊ दिया गया। तो इसमें सबसे पहले आपका आएगा प्रयागराज, फिर आएगा आपका मुरादाबाद, उसके बाद गाजियाबाद, उसके बाद लखनऊ, तो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट आता है कि 2011 के अनुसार किस जिले में साक्षरता उच्चतम है? तो ये आता है आपका गौतम बुद्ध नगर। नेक्स्ट आता है कि 2011 के अनुसार निम्न में से क्या सही नहीं है? ऑप्शन ए कि यहाँ देश की जनसंख्या सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत का निवास करती है। ऑप्शन बी यहाँ देश के सर्वाधिक बच्चे पाए जाते हैं। ऑप्शन सी इसकी दस की वृद्धि दर सत्रह दशमलव सात परसेंट है, इसका लिंगानुपात नौ सौ बारह है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है, तो इसमें ऑप्शन सी होगा कि इसकी दस की वृद्धि दर सत्रह दशमलव सात परसेंट है। 2011 के अनुसार इसमें कूट दिया गया है, जिसमें पहला क्षेत्रफल में यह देश का पांचवा बड़ा राज्य है, दूसरा देश में यह जनसंख्या में इसका सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत योगदान है, तीसरा इसका यौन अनुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक है, चौथा इसकी साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कम है। तो इसके संदर्भ में बात की जाए तो इसमें आता है आपका ऑप्शन सी, जिसमें दूसरा और चौथा सही है कि देश में जनसंख्या का सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत योगदान है और इसकी साक्षरता दर औसत से कम है। 26 नंबर का क्वेश्चन आता है कि 2011 के अनुसार प्रदेश में किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता दर है? तो ये आपकी रामपुर में है, तो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट आता है निम्न में से कौन सा जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद है? तो ये आपका आता है प्रयागराज, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है कि जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? वो आपका गौतम बुद्ध नगर है, तो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट आता है कि जनगणना 2011 के अनुसार 10 लाख ही नगरों की संख्या कितनी है? तो ये आपकी आती है सात आती है। 2011 में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो ये आपका आता है महोबा। उत्तर प्रदेश में कुल जनसंख्या में कार्यशील का प्रतिशत कितना होता है? तो ये आता है आपका बत्तीस दशमलव नौ परसेंट आता है। नेक्स्ट आता है जो कि आज का अंतिम क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण और कल्याण विधेयक 2021 के संदर्भ में कथन सही है। पहला कि वह विधेयक का उद्देश्य 2026 तक जन्म दर को भी दो दशमलव एक प्रति हजार जनसंख्या तक कम करना है और दूसरा आता है कि वर्तमान में राज्य में प्रजनन दर दो दशमलव सात प्रति हजार करना है। तो इसके संदर्भ में बात की जाए तो इसमें पहला और दूसरा दोनों ही कथन सत्य हैं, तो ऑप्शन सी होगा। तो यहाँ पर ये प्रश्नों की श्रृंखला फिनिश होती है। नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक कवर किया जाएगा, यानी कि आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है वह उत्तर प्रदेश के सांस्कृतिक तत्व होंगे, उनसे रिलेटेड टॉपिक आपका कवर किया जाएगा। तब तक आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन करें, जहां पर इसकी आपको पीडीएफ अवेलेबल होगी। धन्यवाद।